हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप? Today I will discuss about chapter microorganism friend and foe, last part. Okay, friendly microorganism और यूज़फुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म, मतलब कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है वो हमारे लिए यूज़फुल भी है। यूज़फुल कैसे होता है? प्रिपेयरिंग कर्ड फ्रॉम मिल्क, ठीक है, तो मिल्क से कर्ड बनाता है कौन? बैक्टीरिया। बैक्टीरिया का नाम क्या है? लैक्टोबैसिलस। तो लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया क्या करता है, जो मिल्क में, मिल्क में एक शुगर प्रेजेंट होता है उसका, जिसका नाम होता है क्या? लैक्टोज। तो वो लैक्टोज जो लैक्टोबैसिलस जो होता है लैक्टोज को किस में चेंज कर देता है, किस में कन्वर्ट कर देता है? लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट कर देता है। लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट कर देता है तो मतलब कि वो क्या हो जाता है, मिल्क जो होता है वो सावर हो जाता है, ठीक है। खट्टा लैक्टिक एसिड क्या करता है, कर्ड को, वो सॉरी मिल्क को कर्ड में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। और इसी से क्या होता है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म से ही क्या होता है, चीज़ फ्रॉम मिल्क, ठीक है, मिल्क से चीज़ बनता है। Okay, making of bread, bread में क्या करता है ये ईस्ट होता है, जो ईस्ट यूज़ होता है किसमें, baking industry for making bread में, ठीक है। ईस्ट क्या होता है, एक फंगस है, है ना, फंजाई है जो, वो भी क्या है, फंगस भी क्या है, एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म है। इसी तरह से commercial use of microorganism, commercial use of microorganism में क्या होगा, लार्ज स्केल में प्रोडक्शन होता है किसका, अल्कोहल का और एसिटिक एसिड का। एसिटिक एसिड मतलब विनेगर, ठीक है। तो ये क्या, ये भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म करता है। माइक्रो ऑर्गेनिज्म कौन सा, ईस्ट। ईस्ट जो होता है वो क्या करता है, माइक्रो, ये क्या करता है, लार्ज स्केल में प्रोडक्शन करता है किसका, अल्कोहल का, ठीक है। तो the process of conversion of sugar into alcohol by the action of yeast is called fermentation, ठीक है। तो फर्मेंटेशन के कारण ही क्या बंद होता है, अल्कोहल इनटू विनेगर में कन्वर्ट होता है, ठीक है। Bacteria can turn alcohol into acetic acid. Acetic acid का मतलब होता है विनेगर, ठीक है, सिरका, जो कि आप किसमें मैक्रोनी बना खा बनाते हो, खाते हो, है ना, तो उसमें यूज़ होता है। पिकल्स जो होते हैं, जैम, इन सब में यूज़ होता है। नेक्स्ट है बेटा medicinal use of microorganism. Microorganism में क्या हो गया, मेडिसिनल यूज़ भी होता है, क्योंकि क्या होते हैं, एंटीबायोटिक्स जो होते हैं वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म से ही मिलते हैं, ठीक है। जैसे कि सम ऑफ कॉमन एंटीबायोटिक्स कौन कौन से होते हैं, penicillin, streptomycin, erythromycin and tetracycline, ये सब क्या हैं, एंटीबायोटिक्स हैं, ठीक है। एंटीबायोटिक्स जो होता है वो किस में यूज़ होता है, many disease in humans. Humans को जब डिजीज़ होती है तो वो बहुत सारे डॉक्टर क्या करते हैं, एंटीबायोटिक्स देते हैं। कोई भी आपको उसके साथ क्या कि एंटीबायोटिक्स उसके साथ देते हैं जो भी आपको मेडिसिन देगा डॉक्टर, ठीक है। तो antibiotics are however not effective against disease caused by viruses, ठीक है। तो antibiotics cannot be used to cure disease like common cold, flu and viral fever because these are caused by the virus, ठीक है। तो वायरस के कारण जो डिजीज़ होगी उसमें एंटीबायोटिक्स यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट है वैक्सीन्स। वैक्सीन्स क्या होता है बेटा? A vaccine is special kind of preparation for medicine which provides immunity against a particular disease. किसी भी पर्टिकुलर डिजीज़ के लिए क्या करते हैं, उसके लिए वैक्सीन तैयार, जैसे कि अभी ह-, क्या कौन सी वैक्सीन तैयार करने के लिए बोल रहे हैं, कोविड नाइन्टीन के लिए वैक्सीन तैयार करने को बोल रहे हैं, है ना। तो वो हमारे ब-, वैक्सीन क्या होती है, वो हमारी बॉडी में इस तरह के, इस तरह से वैक्सीन डाल देते हैं कि हमारी बॉडी में क्या होता है, एंटीबॉडीज़ आ जाती हैं। एंटीबॉडीज़ आने का मतलब है कि वो क्या करेंगे, उस जो भी डिजीज़ है उससे क्या करेंगे, फ़ाइट करेंगे, ठीक है। और फाइट करने के बाद वो हम उससे बच जाएंगे कि वो जो भी वैक-, जो वायरस होगा वो क्या हो जाएगा, मर जाएगा, है ना। तो इस तरह से ये वैक्सीन तैयार की जाती है, ठीक है। वैक्स-, वैक्सीन क्या करता है बेटा, डेवलप करता है क्या, किसको, इम्यूनिटी को डेवलप करता है, ठीक है, फ्रॉम अ डिजीज़। वैक्सीनेशन जो होता है एक प्रोसेस है जो कि क्या करता है, गिविंग अ ओरली, मतलब माउथ के थ्रू भी दे सकते हैं, जैसे कि पोलियो की वैक्सीन है ना, पोलियो ड्रॉप, ठीक है। तो the disease which can be prevented by vaccination of children at proper age are कौन कौन सी होती हैं, वो polio, small pox, cholera, typhoid, hepatitis, tuberculosis, tetanus, measles, rabies, diphtheria, ठीक है। तो ये सब आपके क्या हैं, इसके, इसके अगेंस्ट क्या है, वो वैक्सीन लेते हैं। स्टार्टिंग में ही बच्चों को क्या दे देते हैं, वैक्सीन दे दी जाती है, ठीक है, जिससे कि वो और उससे क्या हो जाए, बच सकें, है ना, प्रिवेंट, अपने प्रिवेंट हो कर सकें वो बच्चों को। तो एडवर्ड जेनर जो थे वो डिस्कवर करी थी उन्होंने किसकी वैक्सीन, स्मॉल पॉक्स की वैक्सीन डिस्कवर करी थी। किसने, एडवर्ड जेनर ने, ठीक है। कब करी थी, 1798 में, ओके। नेक्स्ट है micro organ increasing soil fertility, ठीक है। तो सॉइल फर्टिलिटी को भी इंक्रीज़ करते हैं कौन, माइक्रो ऑर्गेनिज्म। जैसे कि आपको पहले भी मैंने पढ़ाया है कि नाइट्रोजन फिक्सेशन, सम बैक्टीरिया और जो ब्लू ग्रीन एल्गी होती है वो क्या करती है, fix nitrogen gas from the atmosphere, ठीक है। वो क्या करती है, enrich the soil and nitrogen compounds and increase its fertility, ठीक है। पहले भी मैंने आपको बताया कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या करते हैं, जो एटमॉस्फेयर में जो नाइट्रोजन होती है उसको क्या कर देते हैं, सॉल्यूबल कंपाउंड्स में चेंज कर देते हैं, जो कि आसानी से प्लांट्स उसको एब्जॉर्ब कर सकें, ओके। तो ये इस तरह से ये इस तरह से nitrogen fixing blue green algae इस तरह से होती है, ठीक है। तो ये क्या कर देते हैं, नाइट्रोजन को, जो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन है उसको सॉल्यूबल कंपाउंड में चेंज कर देते हैं। तो ये कैसे करते हैं, जो राइजोबियम बैक्टीरिया किसमें प्रेजेंट होता है, उसमें लेग्यूमिनस प्लांट में। लेग्यूमिनस प्लांट मतलब जो लेग्यूमिनेसी फैमिली के होते हैं, लेग्यूमिनेसी फैमिली के जैसे कि पीस हो गया, बीन्स हो गया, तो ये क्या कर देते हैं, fix atmospheric nitrogen and increase soil fertility, ठीक है। राइजोबियम बैक्टीरिया भी ये करता है। तो राइजोबियम बैक्टीरिया भी क्या है, एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, है ना। नेक्स्ट है बेटा क्लीनिंग द एनवायरनमेंट। तो कैसे क्लीन करता है, आपको पता ही है कि अगर क्या होगा, माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं होंगे, माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या करते हैं, जो डिकम्पोज कर देते हैं, ठीक है, harmful and smelly dead remains of plants और एनिमल्स को। अगर क्या होगा, ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं होंगे तो क्या होंगे, डेड प्लांट्स, डेड एनिमल्स और ड-, सारे के सारे वो क्या होंगे, पूरे अर्थ में, पूरे अर्थ क्रस्ट में क्या होगा, ये हो जाएंगे। अगर माइक्रो ऑर्गेनिज्म, माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या कर देता है, उसको डिकम्पोज कर देता है। डिकम्पोज कर देता है मतलब कि तोड़ देता है, है ना, डिकम्पोज हो जाना, टूट जाना, ठीक है। तो वो क्या कर देगा, उसको डिकम्पोज कर देता है और उसको मैन्योर में बन-, चेंज कर देता है और वो अर्थ में, वो सॉइल में मिक्स हो जाता है, ठीक है, ठीक है। वो into harmless materials they can they clean the environment, और इससे क्या कर हो जाएगा, एनवायरनमेंट क्लीन हो जाएगा। तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म और एनवायरनमेंट में भी ये क्या करेंगे, क्लीन करता है। बायोगैस प्लांट, बायोगैस प्लांट में भी बैक्टीरिया के कारण वो क्या होता है, डिकम्पोज होता है और क्या होती है, बायोगैस इवॉल्व होती है, ठीक है। ट्रीटमेंट ऑफ सीवेज में भी होता है, उसमें भी क्या होता है, बैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। Harmful micro organism, harmful micro organism मतलब कि ये हमें क्या करते हैं, हार्म पहुंचाते हैं, नुकसान पहुंचाते हैं, ठीक है, क्योंकि ये क्या करते हैं, डिजीज़ कॉज करते हैं, ठीक है, डिजीज़ कॉज करते हैं, जैसे कि क्या माइक्रोबियल डिजीज़ जो होती है which can spread from a infected person to a healthy person, जैसे कि एयर, वाटर, फूड और physical contact are called communicable disease. Communicable disease और क्या होता है, नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ होते हैं, है ना। तो कम्युनिकेबल डिजीज़ क्या होती है, जो सिक पर्सन से हेल्दी पर्सन से में हो जाए, है ना। तो ये, और ये क्या होगा, कम्युनिकेबल जो डिजीज़ होती है वो किसके कारण होती है, किस, ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म के कारण होती है, ठीक है। सम ऑफ एग्जाम्पल्स अगर हम देखें किसके कम्युनिकेबल डिजीज़ के, तो कौन से होते हैं, common cold, cholera, chicken pox, tuberculosis, malaria, AIDS, ये सब क्या है, कम्युनिकेबल डिजीज़ है। मतलब कि अगर आपको, आपने क्लास में भी देखा होगा कि क्लास में क्या किसी बच्चे को कोल्ड हो रहा है और उसने छींक मारी, तो आपको, आप देखते हो कि आसपास के दो तीन बच्चों को और भी हो जाता है। जिसका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होता है बेटा, उसको जल्दी से क्या होता है, वो डिजीज़ नहीं इफ़ेक्ट कर पाती, ठीक है, इन-, इन्फेक्ट कर पाती। अब जो जिसका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग नहीं है वो आसानी से क्या करेगा, उसमें वो उस डिजीज़ उसको जल्दी से हो जाएगी, है ना।
Carrier, carriers of disease causing microorganism, मतलब कि जैसे द इंसेक्ट है जो क्या करता है, which transmit disease causing microorganism to humans, ठीक है। वो एक वो क्या कहता है, कैरियर बनाता है। जैसे कि हाउस फ्लाई है, हाउस फ्लाई ने क्या किया, वो ग-, उसमें बैठी, किसमें, जैसे देखो बेटा हाउस फ्लाई है, हाउस फ्लाई ने क्या किया, ये गार्बेज में बैठी, गार्बेज में बैठी तो हाउस फ्लाई ने क्या किया, कैरिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म ने यहाँ से क्या किया, इसके जो इसमें विंग्स में वो उसमें क्या हो गए, बैक्टीरिया चिपक गए, है ना। अब उसमें उसने बैक्टीरिया को कहाँ पहुँचाया, आपके अनकवर्ड फूड में। अगर आपने अनकवर्ड रखा है फूड तो वो उसमें वहाँ बैक्टीरिया पहुँचा देगी, ठीक है। तो some of the dangerous disease spread by the house flies, तो इस किसके कारण होती है, जैसे कि tuberculosis, cholera, typhoid and diarrhoea, ये सब क्या होता है, इसके कैरियर के कारण होते हैं, ठीक है। इसको हम प्रिवेंट भी कर सकते हैं कि क्या हम कभी भी क्या अनकवर्ड फूड नहीं लें, है ना। हम अपने खाने को हमेशा क्या ढक कर रखें, ठीक है। अन और क्या करें, रोड साइड जो स्टॉल्स होती हैं उसको उसमें क्या कभी भी नहीं खाएँ, है ना। और यही कर सकते हैं, इंसेक्टिसाइड स्प्रे एंड यूज़ करें। Some of disease spread by house fly can be prevented by vaccination से भी होता है, ठीक है। अब मॉस्किटो, मॉस्किटो से भी होता है मलेरिया, मलेरिया किससे होता है, मॉस्किटो से, है ना। और, और वो क्या होता है, actually it is the female anopheles mosquito, female वो जो होता है फीमेल मॉस्किटो, वही क्या करता है, कैरीज पैरासाइ-, पैरासाइट ऑफ मलेरिया, ठीक है। हाँ बेटा, अब ये आपने देखा ना कि किस तरह से क्या है हाउस फ्लाई कैसे कैसे बैक्टीरिया कैरी करके आपके फूड में ले आती है। अब आप मोमोज़ खाने जाते हो, जाते हो ना, मोमोज़ खाते हो, और क्या क्या खाते हो, गोलगप्पे खाने जा रहा हूँ मम्मी, मैं मोमोज़ खाने जा रही हूँ, है ना। अब स्ट्रीट फूड ऐसे अनकवर्ड फूड अगर खाओगे तो उससे क्या होगा, डिजीज़ तो होगी, है ना। अब प्रॉमिस करो कि आज के बाद आप जो अनकवर्ड फूड, जो स्ट्रीट में जो ऐसे खाना होता है वो आप नहीं खाओगे, है ना। Disease causing microorganism in animals. अब क्या कुछ एग्जांपल्स हैं जो कि cause in animals by the microorganism, वो कौन सी डिजीज़ हैं, foot and mouth disease, anthrax and aspergillosis, ठीक है, ये सब डिजीज़ है। फुट एंड माउथ डिजीज़ जो होती है बेटा वो किसमें होती है, कैटल में, जो कि किसके कारण होती है, वायरस के कारण होती है, ठीक है। जो फुट एंड माउथ डिजीज़ होती है वो वायरल डिजीज़ ऑफ एनिमल्स। और the causative microorganism of foot and mouth disease क्या हो गया, कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म क्या हो गया, वायरस के कारण हो रही है तो वो क्या हो गया, कॉजेटिव, वो वायरस हो गया, ठीक है ना। एंथ्रैक्स जो होती है वो एक डेंजरस डिजीज़ होती है कि एनिमल्स में होती है, जैसे कि कैटल जो होते हैं, which is caused by bacterium, ठीक है, वो बैक्टीरिया के कारण होती है, ठीक है। बैक्टीरिया का और क्या एंथ्रैक्स डिजीज़ हो जाती है जो बैक्टीरियल डिजीज़ ऑफ एनिमल्स, ठीक है। कॉजेटिव माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या हो गया इसका, एंथ्रैक्स डिजीज़ का बैक्टीरियम हो गया, है ना, जो कि नोन एज बेसिलस एंथ्रासिस, ये क्या है, बैक्टीरिया का नाम है बेसिलस एंथ्रासिस, ओके।
एस्परजिलोसिस भी एक डिजीज़ है, ठीक है, एनिमल्स में हो जाती है, जैसे कि पोल्ट्री बर्ड्स में होती है, which is caused by a fungus. किसके कारण होती है? फंगस के कारण होती है। और इस फंगस का नाम क्या है? Aspergillosis is a fungal disease of animals. इस डिजीज़ का नाम है एस्परजिलोसिस। तो एस्परजिलोसिस से ही पता चल रहा है कि एस्परजिलस से होती है, है ना। एस्परजिलस क्या है? एक फंजाई है, हमने कल भी पढ़ा था ये, ठीक है। Disease causing microorganism in plants, plants में जो होती हैं, प्लांट्स में भी क्या होती हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के कारण जो डिजीज़ हो जाती हैं, जैसे कि क्या rust of wheat, citrus canker and yellow vein mosaic of भिंडी, ओकरा, ये सब डिजीज़ होती हैं प्लांट्स में, ठीक है। जो प्लांट डिजीज़ होती है रस्ट ऑफ वीट जो होती है वो फंजाई के कारण होती है, ठीक है। कॉजेटिव माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या हो गया इसका? फंगस हो गया, है ना। रस्ट ऑफ वीट इस डिजीज़ का नाम है और किसके कारण हो रही है? फंगस के कारण हो रही है, ठीक है। और जो रस्ट ऑफ वीट डिजीज होती है वो transmitted through air and seeds, air और सीड्स के कारण वो क्या ट्रांसमिट हो रही है। इसी तरह से सिट्रस कैंकर, सिट्रस कैंकर जो डिजीज़ होती है वो बेटा बैक्टीरिया के कारण होती है, ठीक है। और सिट्रस कैंकर डिजीज़ जो होती है ट्रांसमिटेड थ्रू एयर, ठीक है। नेक्स्ट जो प्लांट डिजीज़ होती है येलो वेन मोज़ेक ऑफ भिंडी और ओकरा, ये किसके कारण होती है? वायरस के कारण होती है, ठीक है। नेक्स्ट है फूड पॉइजनिंग। फूड पॉइजनिंग क्या होता है? Disease cause due to presence of large number of microorganism like bacteria and fungi in the food, है ना। किसके कारण प्रेजेंस, उसमें क्या हो जाता है? टॉक्सिक सब्सटेंस आ जाता है फूड में, किसके कारण? माइक्रो ऑर्गेनिज्म के कारण। और वो क्या होगा, वो क्या होगा, वो वो खाना अगर हम खा लेंगे तो क्या हो जाएगी? फूड पॉइजनिंग हो जाएगी। फूड पॉइजनिंग के कारण हम क्या, ह्यूमन बींग्स की डेथ भी हो सकती है, ठीक है। द मेजर सिम्टम्स जो होते हैं फूड पॉइजनिंग के वो क्या होते हैं? Vomiting, diarrhoea, loose motion, pain in abdomen, headache and fever. जो आप खाते हो ना बाहर जाके उल्टा सीधा छोले भटूरे अलाना फलाना सब खाते रहते हो, उल्टा सीधा खाना, ठीक है, उसके कारण आपके पेट में दर्द हो जाता है। कभी-कभी फूड पॉइजनिंग बेटा इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि आपकी जो इंटेस्टाइन है वो भी पूरा क्या हो जाती है, डैमेज हो जाती है, ठीक है। तो इसको हमें प्रिवेंट करना चाहिए। प्रिवेंट कैसे करेंगे? हम बाहर का खाना कम से कम खाएंगे, है ना। जो टू मोस्ट कॉमन एग्जांपल्स होते हैं bacteria which cause food poisoning are bacteria Salmonella and bacteria Clostridium botulinum. ये क्या है, नाम है जिसके कारण कि फूड पॉइजनिंग होती है, ठीक है। An example of fungus which cause food poisoning is Aspergillus, ठीक है। इस तरह से फंगस कभी-कभी थोड़ा दिखता भी नहीं है हमें और हम खा लेते हैं, वो उसके कारण भी क्या हो जाता है, हमें फूड पॉइजनिंग हो सकती है, ठीक है। Food is very precious material, तो आपको पता ही है। It should not allow to get spoiled, become useless and cause food poisoning, ठीक है। तो इसके लिए हमें इसको क्या करना चाहिए, प्रिजर्व करना चाहिए फूड को, है ना। Food to prevent to from getting spoiled, उसको क्या स्पॉइल होने से बचाना चाहिए, ठीक है। तो preservation of food, preservation of food हम कैसे करते हैं? The process in which the food materials are given suitable physical और chemical treatment to prevent their spoilage is called food preservation, ठीक है। तो वो किसके कार-, कैसे करते हैं हम? जैसे दाल वगैरह होती हैं, पल्सेस को क्या करते थे? डिहाइड्रेशन करते हैं। डिहाइड्रेशन मतलब कि उसका सारा का सारा प-, पानी सुखा देंगे। किसके का-, कैसे सुखाएंगे? सन ड्राइंग से, ठीक है। हीटिंग से हम फूड प्रिजर्व कर सकते हैं, कूलिंग से कर सकते हैं। आप जब खाना वगैरह बचता है, आपका फूड बचता है, वो आप कहाँ रखते हो? रेफ्रिजरेश-, रेफ्रिजरेटर में रख लेते हो ना, डीप फ्रीजिंग, ठीक है। Addition of common salt, salt and sugar आप ज़्यादा डालोगे तब भी क्या होगा उसमें किसकी microorganism ग्रो नहीं करते। जैसे कि जैम, जेलीज, पिकल, आपने ये सब खाया होगा। जैसे जैम में क्या होता है, बहुत ज़्यादा शुगर मिक्स होती है, तो उसके, उसमें भी क्या होगा, ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म ग्रो नहीं कर पाएंगे। माइक्रो ऑर्गेनिज्म ग्रो नहीं कर पाएंगे तो क्या होगा, वो फूड प्रिजर्व रहेगा। तो प्रिजर्वेटिव्स भी हम डालते हैं। प्रिजर्वेटिव्स जैसे सोडियम बेंजोएट डाल दिया, मेटाबाई सोडियम मेटाबाइसल्फाइड डाल दिया, सिट्रिक एसिड डाल दिया, ठीक है। ये इस तरह से। पॉस्चराइजेशन, पॉस्चराइजेशन किसका करते हो? मिल्क का करते हैं, है ना। मिल्क को seventy two, seventy two, seventy two, seventy two degree Celsius में गर्म करते हैं और अचानक से उसको क्या कर देते हैं, ठंडा कर देते हैं, ठीक है। ये पॉस्चराइजेशन की प्रोसेस होती है। फूड को बेटा स्पॉइल होने से और कैसे बचा सकते हो? जो आप शादियों में क्या करते हो, मैरिज में जाते हो और लगता है कि फ्री फंड का खाना है जी, भर दिया प्लेट भर के, हैं, और फिर उसके बाद खा नहीं पाए, उसको सारा का सारा क्या कर देते हो, फेंक देते हो, है ना। कभी भी अपनी प्लेट में थोड़ा सा भी खाने को क्या बचाना नहीं चाहिए। उससे क्या हो रहा है, खाना क्या हो रहा है, स्पॉइल हो रहा है, है ना। तो जितना आपको चाहिए थोड़ा सा, अगर क्या आपको सारा चीज़ें लेनी है तो आप थोड़ा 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 मटेरियल उसमें डाल सकते हो। जैसे थोड़ी सी शाही पनीर, थोड़ी सी दाल मखनी, थोड़ा सा वे-, क्या मिक्स वेज, ये सब डालोगे, थोड़ा थोड़ा लोगे, एक व-, थोड़ा थोड़ा लोगे तो आप वो पूरा खा भी पाओगे। प्लेट भर के एक साथ डाल दोगे तो वो आप खा भी नहीं पाओगे और सारा का सारा खाना क्या हो जाएगा, वेस्ट हो जाएगा, है ना। तो हमें क्या करना चाहिए, फूड को हमेशा क्या करना, प्रिजर्व करना चाहिए, ठीक है, स्पॉइल होने से बचाना चाहिए। ये भी क्या एक तरह से स्पॉइल ही तो कर रहे हो आप खाने को, है ना। पाश्चराइजेशन बेटा क्या होता है, the method of pasteurization is use to use for the preservation of milk. Milk में यूज़ होता है। क्या करते हैं इसमें, सबसे पहले 70 डिग्री सेल्सियस में फॉर थर्ट फिफ्टीन टू थर्टी सेकेंड को उसमें रख लेते हैं। तो वो क्या करता है, इसकी उसके सारे बैक्टीरिया को किल कर देता है, ठीक है। उसके बाद जो हॉट मिल्क होगा उसको क्विकली कूल किया जाता है, ठीक है, लो टेम्परेचर में। तो वो उससे क्या होगा, जो रिमेनिंग बैक्टीरिया होते हैं फ्रॉम ग्रोइंग फर्दर, तो वो दोबारा से उसमें ग्रो नहीं कर पाते, तो वो आपका क्या होगा, मिल्क क्या होगा, प्रिजर्व हो जाएगा। इसी तरह से नाइट्रोजन फिक्सेशन, नाइट्रोजन फिक्सेशन क्या होता है, the process of converting nitrogen gas of atmosphere into compounds of nitrogen, ये पहले भी बता चुकी हूँ, which can be used by the plants is called nitrogen fixation, ठीक है। और नाइट्रोजन फिक्सेशन किसके कारण हो रहा है, राइजोबियम बैक्टीरिया के कारण। राइजोबियम बैक्टीरिया कहाँ प्रेजेंट है? रूट नॉड्यूल्स में प्रेजेंट है लेग्यूमिनस प्लांट के। लेग्यूमिनस प्लांट क्यों कहते हैं? क्योंकि वो लेग्यूमिनेसी फैमिली के होते हैं। इस तरह से रूट नॉड्यूल्स में बेटा ये देखो, रूट नॉड्यूल्स आपको दिखाई दे रहा है लेग्यूमिनेसी प्लांट के, और इसमें क्या होता है, nitrogen fixing bacteria rhizobium bacteria present होता है, जो कि क्या करता है, कन्वर्ट करता है नाइट्रोजन गैस को, किस में कन्वर्ट कर देता है, नाइट्रोजन कंपाउंड्स में कन्वर्ट कर देता है। ठीक है, ये बेटा नाइट्रोजन साइकिल है। नाइट्रोजन साइकिल में देखो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन गैस है, नाइट्रोजन गैस को क्या कर रहा है, नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया जो होता है, ब्लू ग्रीन एल्गी और क्या and light lightning fix atmospheric nitrogen को किसमें चेंज करता है, कंपाउंड्स ऑफ सॉइल नाइट्रोजन में। ठीक है, ये कौन ले लेता है, प्लांट्स। ठीक है, ये, ये प्लांट्स की डेथ होगी तो वो क्या होगा, नाइट्रोजनस वेस्ट में चेंज हो जाएगा, dead plants, dead animals and, uh, क्या एनिमल एक्सक्रीशन, ये एनिमल्स के साथ भी होगा। ठीक है, वो किसमें, बैक्टीरिया एंड फंजाइज को डिकम्पोज करेगा, दोबारा से वो कहाँ पहुँच जाएगा, नाइट्रोजन इन सॉइल में पहुँच जाएगा। उसके बाद क्या होगा, डी नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया होता है, decompose some compounds of nitrogen into nitrogen gas, decompose कर देता है, और ये जो नाइट्रोजन गैस होती है वो दोबारा से कहाँ पहुँच जाती है, नाइट्रोजन एटमॉस्फेयर में पहुँच जाती है। ठीक है, तो इस तरह से ये नाइट्रोजन साइकिल चलता ही रहता है। ठीक है, द सर, अब इसका होगा अगर बोलेंगे डिफाइन करो तो क्या करेंगे, the circulation of nitrogen element through living things, plants and animals and non living environment, air, soil and water is called nitrogen cycle in nature. Okay, समझ में आया?
Yes ma'am.
मज़ा आया?
Yes ma'am.
मज़ा आएगा तो बच्चा अच्छे मार्क्स लाएगा। ओके, मज़ा आएगा तो
बच्चा अच्छे मार्क्स लाएगा।
वेरी गुड। तो बेटा आपको अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, subscribe करना और share भी कर सकते हो। ओके, बाय बाय students.